हेलो एवरीवन, उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग स्वस्थ हैं। SSC CPO 2022 tier 1 के आंसर की आ गई थी, तो उसके बाद यहाँ पे मैं एनालिसिस कर रहा हूँ जिसमें आपको बताऊंगा एक्सपेक्टेड सेफ स्कोर क्या हो सकता है category wise and shift wise and male का अलग, फीमेल का अलग। साथ ही साथ आपको ये पता चलेगा कि कौन सी शिफ्ट ईजी थी, कौन सी शिफ्ट हार्ड थी, कितने मार्क्स normalization में बढ़ सकते हैं। पिछले साल से डेटा कंपेयर कर लेंगे, ये भी कंपेयर कर लेंगे कि मैथ्स की डिफिकल्ट शिफ्ट कौन सी है, रीजनिंग की डिफिकल्ट शिफ्ट कौन सी रही, जीके किसमें सबसे ज़्यादा डिफिकल्ट पूछा गया, लोग एवरेज में कितना कितना स्कोर कर रहे हैं। साथ ही साथ पिछले साल 2020 का पेपर हुआ था, 2020 से अगर 2021 के पेपर को कंपेयर करता हूँ तो कौन सा सेक्शन मुश्किल पूछा गया है। तो ये एनालिसिस सिर्फ कट ऑफ एनालिसिस नहीं है, इसमें बहुत सारी चीज़ें डिस्कस की जाएंगी। जो टॉपर्स हैं उन्होंने कितना स्कोर किया है वो भी हम डिस्कस करेंगे। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। सबसे पहले एक छोटा सा अपडेट और है, जो लोग RBE पेड कोर्स यूजर्स हैं, जैसे कि आप लोगों को पता है अभी ये कंप्लीट कोर्स हमने लॉन्च कर दिया है जिसमें सारे ही सब्जेक्ट्स कवर होंगे, सारी क्लासेस और सारी पीडीएफ्स आपको मिल जाएंगी। That that's for one triple nine for nine months. तो जो भी बेयर मिनिमम हो सकता था हमने वो प्राइस रखा है, सारे सब्जेक्ट्स की सारी क्लासेस वहाँ पे आपको मिलेंगी। जिन लोगों ने ऑलरेडी कोई कोर्स RBE application से परचेज किया हुआ है, जैसे आपने इंग्लिश का कोर्स परचेज किया हुआ है या आपने खाली रीजनिंग का कोर्स परचेज किया हुआ है और आप upgrade कराना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि सारे के सारे कोर्सेज आप ले पाएँ, तो रिमेनिंग अमाउंट पे करके आप इस कोर्स में एनरोल कर सकते हैं। उसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक गूगल फॉर्म का लिंक मिलेगा, वो आपको फिल करना है, तो हमारी टीम आपसे कनेक्ट करेगी। इसमें 2 से 3 दिन का टाइम लग सकता है, ठीक है। तो आप उसके बाद रिमेनिंग अमाउंट पे करके सारे कोर्सेज को एक्सेस कर पाएंगे। और जिस दिन आप ये वाला कोर्स परचेज करेंगे वो जो कोड मिलेगा आपको कुछ टाइम के लिए मिलेगा, तो आप उस टाइम पर अगर परचेज करके, तो जिस दिन आप इस वाले में नए वाले कोर्स में एनरोल करते हैं तो आपकी वैलिडिटी वहाँ से 9 मंथ की होगी। सो, अभी स्टार्ट करते हैं। SSC CPO 2020 में रैंक 13 आई थी जिनकी, उनका इंटरव्यू चैनल पर अवेलेबल है, आप देख सकते हैं। कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको आगे के प्रोसेस की मिल जाएगी, कैसे फिजिकल होता है, कैसे मेडिकल होता है, वो सारी चीज़ें। और बाकी एक नीरज साहू हैं, इन्होंने cpo 2019 क्लियर किया था, इस इन्होंने इनका भी कंप्लीट एक्सपीरियंस फिजिकल मेडिकल वो सारी चीज़ें वहाँ पर मिल जाएंगी। तो आप वो ये वीडियो देख सकते हैं आगे के आईडी के लिए, ठीक है। और टेलीग्राम चैनल पर मैंने एस एस सी फॉर्मेट में सारी की सारी पी डी एफ देख ही दी थी, ठीक है। मॉक फॉर्मेट मॉक फॉर्मेट में जो पी डी एफ पर एप्लीकेशन पर डाली थी वो लास्ट में बताऊंगा कैसे आप उसको एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। कुछ इंपॉर्टेंट प्लेट है जो आप देख सकते हैं। आपके लिए फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और पॉलिटी का क्रैश कोर्स यूट्यूब चैनल पर डाल ही दिया। इकोनॉमिक्स का भी क्रैश कोर्स कोशिश करेंगे जल्द ही चैनल यूट्यूब पर डाला जाए, जिससे कि आप वहाँ से कम से कम टाइम में उसे कवर कर पाएँ। टीयर 1 और टीयर 2 दोनों के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। अब हम एनालिसिस पर बात करते हैं। इस बार हमारे सर्वे में जो डेटा आया है वो 10,220 लोगों का आया है। cpo में ये अपने आप में एक बहुत बड़ा नंबर है, ठीक है। अगर मैं बात करता हूँ एग्जाम में जो इस बार अपीयर हुए हैं लोग वो 2.9 लाख समथिंग है, ठीक है। अभी हम सारी चीज़ें देख लेंगे। अगर टॉप 15 वेरीफाइड कैंडिडेट्स की बात करूँ तो वो हमारे पास हैं ये जो हाईएस्ट स्कोर गया है 177.5 गया है, यह है कौशल कुमार का। फिर इन्होंने पूरा नाम नहीं लिखा, सेकंड जो एस्पिरेंट है इनके 176.25 मार्क्स गए हैं। फिर हमारे पास जयदीप सिंह है, इनका 175 स्कोर गया है। इस तरीके से आप टॉप 15 कैंडिडेट्स के देख सकते हैं और इनके सेक्शन वाइज किस सब्जेक्ट में कितना कितना इन्होंने स्कोर किया है उसके बारे में भी आपको आइडिया लग जाएगा। ये वेरीफाइड एंट्रीज है। कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनका 182 बन रहा था वो कह रहे थे, लेकिन वो वेरीफाई नहीं हो पाया तो वो हटाया है मैंने, ठीक है।
अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे जो टोटल एस्पिरेंट्स का डेटा हमारे पास आया उसमें एवरेज में लोग कितना कितना स्कोर कर रहे हैं किस पर्टिकुलर शिफ्ट में, दस दस नवंबर की शिफ्ट वन, दस नवंबर की शिफ्ट टू, दस नवंबर की शिफ्ट थ्री, ग्यारह नवंबर और फिर नौ नवंबर, ठीक है। ऑर्डर थोड़ा सा चेंज है बट यहाँ पे आप देख सकते हैं ओवरऑल एवरेज में इस पर्टिकुलर शिफ्ट में इतना स्कोर रहा जिन लोगों ने सर में पार्टिसिपेट किया, दस नवंबर की शिफ्ट टू में इतना, दस नवंबर की शिफ्ट थ्री में इतना। और इसमें आपको यहाँ पे मिल जाएगा कि रीजनिंग में लोग एवरेज में कितना स्कोर कर रहे हैं, ठीक है, फिर जीके में कितना स्कोर कर रहे हैं। यहाँ से देखना चाहें तो यहाँ से इसमें थोड़ा अच्छे तरीके से आपको समझ आएगा, बाकी आप टेबल के थ्रू भी देख सकते हैं, ठीक है। टोटल जिन लोगों के एंट्रीज पे मैंने काम किया वो दस हज़ार चौवालीस कैंडिडेट्स हैं, जिसमें रीजनिंग में अगर आप देखेंगे एवरेज स्कोर जो गया है इस बार फोर्टी पॉइंट नाइन गया है। आ, सारी शिफ्ट्स का मिला के जीके का एवरेज स्कोर 16.38 गया है आउट ऑफ 50, मैथ्स का एवरेज स्कोर 31.21 गया है, इंग्लिश का एवरेज स्कोर 29.62 गया है और टोटल जो एवरेज स्कोर सर्वे में पार्टिसिपेशन है लोगों का 117.64 गया है। अच्छा, अगर मैं 117.64 की बात करता हूँ, आप देखेंगे ये जो एवरेज स्कोर है, ठीक है, मतलब हमारे सर्वे में पाँच हज़ार से ज़्यादा लोग हैं दस हज़ार में से जिन्होंने इससे ज़्यादा स्कोर किया है लगभग, ठीक है। और ये अगर आप ला पा रहे हैं तो आप सेफ हैं, आपके जॉब लगने के बहुत अच्छे चांसेस हैं, ठीक है। टीयर टू में आप अच्छा करेंगे तो कोई ना कोई जॉब तो डेफिनेटली आपको मिल जाएगी अगर आप फिजिकल मेडिकल के प्रोसेस को क्लियर कर लेते हैं। जो कट ऑफ जाएगी इससे काफ़ी ज़्यादा कम जाने वाली है, ठीक है। थोड़ा सा आइडिया दिया, बाकी हम धीरे धीरे सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। सर्वे में जो डेटा आया है उसमें आप देख सकते हैं दस नवंबर शिफ्ट वन में E W S, ex service man, O B C, S C, S T category के कितने कितने कैंडिडेट्स ने सर्वे में पार्टिसिपेट किया और उनका एवरेज स्कोर कितना कितना चल रहा है, ठीक है। ऐसे ही आप दस नवंबर शिफ्ट टू, दस नवंबर शिफ्ट थ्री, ग्यारह नवंबर शिफ्ट वन, ग्यारह नवंबर शिफ्ट टू, ग्यारह नवंबर शिफ्ट थ्री, सारा डेटा देख सकते हैं, ठीक है। अगर आपके लिए लगे इंपॉर्टेंट है तो देखें, वरना छोड़ सकते हैं। अगर मैं एवरेज स्कोर की बात करूँ दस नवंबर शिफ्ट वन में, जो अभी थोड़ी देर पहले टेबल में दिखाया था उसे थोड़ा सा और दोबारा दिखाया, यहाँ पे कितने लोगों ने सर्वे में पार्टिसिपेशन किया किस पर्टिकुलर शिफ्ट से। आप देखेंगे लगभग सभी शिफ्ट से जो पार्टिसिपेशन है लोगों का बराबर है, हज़ार से बारह सौ के बीच में सभी शिफ्ट में लोगों ने पार्टिसिपेट किया है। तो ऐसा नहीं है कि किसी शिफ्ट में बहुत ज़्यादा लोग और किसी शिफ्ट में बहुत ज़्यादा कम लोगों ने एग्जाम दिया है, तो इससे normalization थोड़ा बेटर ही होगा। अगर मैं हार्डेस्ट टू ईजीएस्ट शिफ्ट की बात करता हूँ तो हमारे हिसाब से जो सबसे हार्डेस्ट शिफ्ट रही है वो दस नवंबर की शिफ्ट टू रही है, फिर हमारे पास नौ नवंबर की शिफ्ट टू और नौ नवंबर की शिफ्ट वन है, फिर मिलती जुलती नौ नवंबर की शिफ्ट थ्री है, तीनों लगभग आसपास ही हैं। और अगर हम देखेंगे सबसे जो ईजीएस्ट शिफ्ट रही है वो रही है ग्यारह नवंबर की शिफ्ट वन, ठीक है। तो अगर ओवरऑल एक्सपेक्टेड इंक्रीज की बात करें normalization के बाद कितना कितना नंबर बढ़ सकता है आपका, आप यहाँ पे देखेंगे दस नवंबर की शिफ्ट में लगभग नौ नंबर आपके normalization के बाद बढ़ सकते हैं, नौ नंबर की शिफ्ट टू में इतना, नौ नंबर की शिफ्ट वन में इतना, नौ नंबर की शिफ्ट थ्री में लगभग इतने इतने मार्क्स आपके आफ्टर normalization इंक्रीज कर सकते हैं। क्या ये चीज़ क्लियर है? अगर मैं बात करूँ subject wise hardest to easiest shift की, तो हमारे पास जैसे रीजनिंग में आप देखेंगे सबसे जो हार्डेस्ट शिफ्ट रही है वो दस नवंबर दस नवंबर की शिफ्ट थी और ईजीएस्ट गई है ग्यारह नवंबर की शिफ्ट नंबर, बाकी ज़्यादा कोई डिफरेंस इसमें है नहीं, ठीक है। सारे नंबर चालीस के आसपास ही हैं। ऐसी जीके में अगर हार्डेस्ट शिफ्ट की बात करें दस नवंबर की शिफ्ट हुई है जिसमें लोग एवरेज में चौदह नंबर स्कोर कर रहे हैं, और हार्ड ईजीएस्ट कही है ग्यारह नवंबर की शिफ्ट में, इसमें काफ़ी ज़्यादा गैप है कि इसमें लोग बीस बीस स्कोर कर रहे हैं, ठीक है। छः नंबर छः क्वेश्चन का फ़र्क आ रहा है, तो ये वाली डेफिनेटली इसके कंपेरिजन में काफ़ी ईजी रही होगी शिफ्ट, ठीक है। बाकी पीडीएफ से तो आप चेक ही कर सकते हैं कैसा कैसा सेक्शन रहा, ठीक है। मॉक फॉर्म जो पीडीएफ होती है उसमें ये वेरीफाई कर सकते हैं आपकी एवरेज में लोग जितना कर रहे हैं क्या आप उससे ज़्यादा कर रहे हैं, तो आपको ये पता चलेगा आपका कौन सा सेक्शन ईजी अच्छा है, कौन सा सेक्शन वीक है। ऐसे अगर मैं मैथ्स की बात करूँ, मैथ्स में average thirty one point two one रहा है और इंग्लिश में जो एवरेज रहा है twenty nine point six two marks रहा है। चलते हैं आगे। अगर मैं बात करता हूँ हमारे सर में जो पार्टिसिपेशन था अस्सी या अस्सी से ज़्यादा स्कोर करने वाले, नब्बे या नब्बे से ज़्यादा स्कोर करने वाले, शिफ्ट वाइज कितने कितने लोग हैं आप यहाँ से देख सकते हैं। और टोटल देखेंगे अस्सी से ज़्यादा स्कोर करने वाले कैंडिडेट्स हमारे सर्वे में दस हज़ार चौवालीस में से नाइन सेवन टू टू हैं, नब्बे से ज़्यादा स्कोर करने वाले इतने, हंड्रेड से ज़्यादा स्कोर करने वाले इतने, इस तरीके से डेटा चल रहा है, ठीक है। इसके बाद अगर मैं बात करता हूँ एग्जाम के लेवल का कंपेरिजन करते हैं दो हज़ार बीस से। दो हज़ार बीस में जो रीजनिंग का लेवल था वो काफ़ी टफ, ज़्यादा टफ था इस साल के रीजनिंग के लेवल के कंपैरिजन में, ठीक है। इस बार रीजनिंग आसान पूछी गई है पिछले साल के कंपैरिजन में। बाकी जीके का लेवल पिछले साल जैसा ही है, मैथ्स का लेवल पिछले साल से थोड़ा सा हल्का लग रहा है, एक क्वेश्चन का फ़र्क आ रहा है। इंग्लिश का लेवल पिछले साल से थोड़ा सा हल्का सा ज़्यादा लग रहा है। बाकी वो जो मेजर चेंज देखने को मिला वो रीजनिंग में मिला कि रीजनिंग इस बार ईजी पूछी गई। तो दो हज़ार बीस में जो सर्वे किया था मैंने उसमें एवरेज में लोग एक सौ बारह स्कोर कर रहे थे, इस बार एक सौ सत्रह पॉइंट छः चार, तो लगभग पाँच से छः नंबर ज़्यादा लोग स्कोर कर पा रहे हैं। तो पिछले साल के कंपेरिजन में पेपर क्या हो गया, इस बार का ईजी हो गया, ठीक है, दो हज़ार बीस से। ये डेटा कह रहा है, ठीक है, मैं कुछ नहीं कह रहा। अगर आप देखते हैं यहाँ पे दो हज़ार अठारह, उन्नीस, बीस और बाईस, क्योंकि इक्कीस में तो cpo का पेपर नहीं हुआ था, कितने लोगों ने फॉर्म भरा था ये डेटा यहाँ पे दिखा रहा है। सबसे ज़्यादा फॉर्म दो हज़ार अठारह में डाले गए थे, लेकिन अटेंडेंस दो हज़ार अठारह में कमी थी। अगर मैं दो हज़ार उन्नीस का देखूँ तो छः लाख तिहत्तर हज़ार लोगों ने फॉर्म डाला था, अपीयर हुए थे दो लाख इकसठ हज़ार। दो हज़ार बाईस का देखूँ सात लाख इक्यावन हज़ार कुछ लोगों ने फॉर्म भरा था, लेकिन अपीयर हुए two point nine three lakh only, ठीक है। तो इस बार आप देखेंगे जो कंपेयर अगर हम कर पाएँ तो दो हज़ार उन्नीस से यहाँ पे तीस हज़ार का डिफरेंस है, ठीक है, अटेंडेंस में सिर्फ। और अगर मैं बात करता हूँ वैकेंसीज भी अगर देखें दो हज़ार उन्नीस में अच्छी वैकेंसीज थी और दो हज़ार बाईस में तो आपको पता है तिरालीस सौ वैकेंसीज हैं, ओवरऑल सारी मिला देता हूँ मैं, four three zero zero vacancies हैं। और अगर सारा वैकेंसी चार्ट में कंपेयर करता हूँ, देखो दो हज़ार उन्नीस के अंदर टू सेवन फोर फाइव थी, यही नियरेस्ट जा रही है सबसे। दो हज़ार सत्रह तो बहुत पीछे हो गया, तब तो normalization नहीं था, उस चीज़ पे नहीं जाते हैं, ठीक है। अगर मैं कंपेयर करता हूँ तो दो हज़ार उन्नीस से कंपेरेबल हैं दो हज़ार बाईस की वैकेंसीज। अगर दो हज़ार अट्ठारह, दो हज़ार बीस ये दोनों आपस में कंपेरेबल थे, तो दो हज़ार बीस का एनालिसिस मैंने दो हज़ार अट्ठारह के हिसाब से किया था, तो दो हज़ार उन्नीस का एनालिसिस दो हज़ार दो हज़ार बाईस का एनालिसिस दो हज़ार उन्नीस के हिसाब से ही चलेगा। क्या ये चीज़ आप सभी लोगों को समझ में आ गई? तो हमारे पास क्या होगा, जो देखो वैकेंसीज से कहीं ज़्यादा वैकेंसीज हैं इस पर, और अटेंडेंस भी थोड़ी सी ज़्यादा है, लेकिन वैकेंसीज बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है। तो इसका कट ऑफ पे सीधा सीधा फर्क देखने को मिलेगा ही मिलेगा। चलें आगे।
अगर मैं पेपर के लेवल की बात करूं तो पेपर के लेवल में भी हमें फ़र्क देखने को, पेपर का लेवल 2019 जैसा सही है इस बार, उसमें ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, ठीक है। अगर मैं बात करता हूँ कितने लोग ऐसे होंगे जो टीयर वन को क्वालिफाई कर रहे होंगे, तो लगभग अभी तक जो एसएससी का ट्रेंड चल रहा है cpo में अट्ठारह सोलह से अट्ठारह गुना कैंडिडेट टीयर वन को क्वालिफाई कराते हैं। तो हमारे पास यहाँ पे दिल्ली पुलिस एसआई के, ठीक है, अगर मैं बात करूँ टोटल हमारे पास जो मेल कैंडिडेट्स की वैकेंसी है दिल्ली पुलिस एसआई की 228 है, सीएपीएफ में 37891 है, टोटल है 4019। तो लगभग इसका सत्रह गुना अगर मैं कर दूँ तो इतने कैंडिडेट जो हैं टीयर वन में क्वालिफाई करने चाहिए जो पिछले साल का ट्रेंड चल रहा है। फीमेल कैंडिडेट्स की बात करूँ तो हमारे पास फोर ट्रिपल सेवन कैंडिडेट्स, मतलब पैंतालीस सौ से पाँच हज़ार के बीच में कैंडिडेट्स ऐसे होने चाहिए जो टीयर वन को क्लियर कर रहे होंगे। तो लगभग बहत्तर हज़ार के आसपास कैंडिडेट टीयर वन क्लियर करेंगे। और जबकि एग्जाम कितने लोगों ने दिया है, सिर्फ 2.9 लाख लोगों ने। तो मतलब हर चौथा बच्चा जो एग्जाम में अपीयर हुआ है वो टीयर वन को क्वालिफाई कर रहा होगा। और इसका मतलब ये कि कट ऑफ हमारी काफ़ी ज़्यादा कम जाने वाली है, ठीक है। अगर CGL 2020 के कैंडिडेट्स को देखता हूँ तो जो टॉपर्स का मार्क्स हैं, ठीक है, इस बार हमने देखा टॉपर के मार्क्स जो दिख रहे थे हमें यहाँ पे 177 पॉइंट समथिंग थे और यहाँ पे हमारे पास ये 169.56 समथिंग ऐसा कुछ जा रहा था। इसका मतलब ये है कि हमारे पास जो टॉपर्स के में जो फ़र्क है मार्क्स में वो भी आठ से नौ मार्क्स का ही फ़र्क है 2020 के डेटा से। और 2020 से जब मैं कंपेयर कर रहा हूँ तो जो हमारा एवरेज स्कोर है वो भी छः नंबर का फ़र्क है। तो लगभग स्कोर जो पेपर का लेवल है वो इस बार 2020 से हमारा थोड़ा सा ईजियर साइड रहा है, ठीक है। ठीक है, अगर मैं expected cutoff की बात करूँ मेल और फीमेल कैंडिडेट्स की क्या क्या जा सकती है, अगर ऐसा ही हुआ कि लगभग इतने कैंडिडेट जो कि सत्रह गुना कैंडिडेट्स लगभग लिए जा रहे थे पहले और अब, तो हमारे पास जो एक्सपेक्टेड जो सेफ स्कोर होगा कैटेगरी वाइज और रो स्कोर के बेसिस पे, वो मेरे हिसाब से इतना होना चाहिए, ठीक है। नौ नवंबर की शिफ्ट वन में अगर अनरिजर्व कैटेगरी से आप 95 नंबर तक ला रहे हैं तो आपके टीयर वन की कट ऑफ क्लियर हो जानी चाहिए। नौ नवंबर शिफ्ट टू में इतनी, नौ नवंबर शिफ्ट थ्री में इतनी, और ये नंबर हमारा सौ तक ही आप देखेंगे पहुँचेगा, ठीक है। और जो expected normalization के बाद जो कट ऑफ आएगी वो भी हमारी सौ, एक सौ पाँच मैक्सिमम लगभग ऐसी कुछ जाएगी, हो सकता है थोड़ी कम ही जाए इससे भी, क्योंकि 2019 में जब हमने डेटा को देखा था, 2019 का अगर मैं आपको रिजल्ट दिखा पाऊँ, 2019 के टीयर वन की मेल कैंडिडेट्स की कट ऑफ ही normalization के बाद 101 नंबर गई थी, ठीक है। S C, S T, O B C इन सब कैंडिडेट्स की देख सकते हैं। तो लगभग वैसा सा कुछ कट ऑफ या उससे भी थोड़ा कम जा सकता है, बट अभी के लिए जो मैं फेल फिलहाल सेफ स्कोर मुझे लगता है कि अगर आपके इतने नंबर बन रहे हैं तो आपको आगे के प्रोसेस के लिए अपने आप को तैयार करना चाहिए, ठीक है, आपको छोड़नी नहीं है।
अगर इतने नंबर आपकी तैयारी में बन रहे हैं, ठीक है। अभी आपका फिजिकल होगा, मेडिकल होगा, तो उसके फिजिकल के लिए आपको तैयार करना पड़ता है अपने आप को, ठीक है। आपको रनिंग करनी पड़ेगी, आपको हाई जंप, लॉन्ग जंप उसकी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। अगर आपके इतने इतने स्कोर कैटेगरी वाइज बन रहे हैं तो आपको हंड्रेड परसेंट अपनी तैयारी करनी चाहिए, ठीक है। अगर मैं बात करता हूँ फीमेल कैंडिडेट्स की, तो फीमेल कैंडिडेट्स की अप्रॉक्सीमेट कट ऑफ ऐसी जा सकती है। अनरिजर्व जो मेल कैंडिडेट्स हैं उनसे थोड़ी सी ज़्यादा जाएगी फीमेल कैंडिडेट्स की। इसके पीछे रीजन ये है कि मेल कैंडिडेट्स की वैकेंसीज बहुत ज़्यादा हैं as compare to female candidates vacancies. Female candidates पढ़ते भी कम ही हैं फॉर्म cpo का, बट येस अगर मैं बात करता हूँ तो फीमेल कैंडिडेट्स की टीयर वन की कट ऑफ ज़्यादा जाएगी मेल कैंडिडेट से, तो आप अपने आप को इस हिसाब से प्रिपेयर करें, ठीक है। प्लस माइनस फोर का एरर डेफिनेटली हो सकता है और S C S T category में तो और भी ज़्यादा एरर हो सकता है, ठीक है। अगर मैं बात करूँ डब्ल्यू एस कैटेगरी में ज़्यादा एरर हो सकता है, you R O B C में ज़्यादा चेंज नहीं आना चाहिए इससे। ऐसे फीमेल कैंडिडेट्स के में भी सेम चीज़ें चलेगी, इसमें प्लस माइनस फाइव का एरर आ सकता है। तो कट ऑफ जो मैं बता रहा हूँ हो सकता है पाँच नंबर तक ज़्यादा, तीन चार नंबर ज़्यादा चली जाए, ज़्यादा जाने के चांसेस थोड़े कम ही रहेंगे, कम ही जाएगी मेरे हिसाब से, बट फिर भी हो सकता है थोड़ा बहुत आगे चला ही जाए। और बाकी हो सकता है कि कम में ये चार नंबर कम, पाँच नंबर कम आराम से चली जाए, जो expected cutoff मैं बता रहा हूँ, ठीक है। क्योंकि इस बार पेपर देने वाले लोग लिमिटेड है और based upon the vacancy number of candidate tier one में ज़्यादा बुलाए जाएंगे, ठीक है। टीयर वन क्वालिफाई करने के बाद जब हमारा physical endurance test, physical standard test होता है तो वन टेंथ ही लोग लगभग रह जाते हैं जो क्लियर कर पाते हैं उसे। इसके पीछे रीजन ये है कि cpo का बहुत सारे लोग फॉर्म सिर्फ इसलिए दे देते हैं ये चेक करने के लिए कि वो कहाँ स्टैंड करते हैं cgl के लिए, ठीक है। आधे से ज़्यादा लोग तो ऐसे होंगे उनकी हाइट ही नहीं होगी। आपने एग्जाम सेंटर पे भी देखा होगा बहुत छोटे छोटे से लोग, पाँच फुट तीन इंच, पाँच फुट चार इंच, पाँच फुट पाँच इंच के लोग भी वहाँ पे एग्जाम देने चले गए, जबकि वो एलिजिबल ही नहीं है रिजर्व कैटेगरी से हैं अगर, या ओबीसी कैटेगरी जहाँ हाइट का रिलैक्सेशन नहीं मिल रहा। या फिर अगर मैं बात करूँ बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो रनिंग की प्रैक्टिस नहीं करेंगे, जिसके चश्मा लगा हुआ है, जो एलिजिबल नहीं है, ठीक है। तो भरते बहुत हैं लोग, नंबर भी बहुत लेके आते हैं, लेकिन टीयर वन के बाद जैसे ही P T P S T होता है तो नाइन्टी परसेंट तक लोग बाहर हो जाते हैं, टेन परसेंट लोग ही बचते हैं। तो जैसे मैंने बताया अभी सात हज़ार कुछ लोग होंगे जो टीयर वन को क्वालिफाई, सत्तर हज़ार कुछ लोग होंगे जो टीयर वन को क्वालिफाई करेंगे, ठीक है। सत्तर हज़ार में से हमारे पास बहुत ही कम लोग रहने वाले हैं जो क्या करेंगे, आगे के प्रोसेस में जाएंगे। तो टीयर टू के लिए आप अपनी तैयारी अभी से इंग्लिश सेक्शन को प्रिपेयर करना स्टार्ट कर दें और साथ ही साथ अपना रनिंग की प्रैक्टिस बाकी सारी चीज़ों में लग जाए, ठीक है। रिजल्ट आने में हो सकता है इसमें भी दो महीने लग जाए टीयर वन का रिजल्ट घोषित होने में, और उसके ही लगभग एक महीने के अंदर ही आपका P S T P E T भी कराया जा सकता है। तो तीन महीने तक का टाइम आप मैक्सिमम मान के चलें। गेट रेडी फॉर it, अभी से तैयारी करेंगे तब जाके आप फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट, फिजिक उसके लिए फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट के लिए प्रिपेयर हो पाएंगे, अगर अभी तक तैयारी नहीं करी है। अगर मैं SSC CPO 2020 की आपको कट ऑफ दिखाऊं तो आप देख सकते हैं जो फाइनल कट ऑफ है मैं यहाँ पे आपको वो दिखा रहा हूँ, ठीक है। टीयर वन की कट ऑफ यहाँ पे मैंने डाली थी क्या, ठीक है। ये cpo 2019 है, ट्वेंटी नाइनटीन की ही दिखाता हूँ, ट्वेंटी ट्वेंटी को रहने दो, उसकी वैकेंसी भी कम है। ट्वेंटी नाइनटीन टीयर वन की आप यहाँ पे कट ऑफ देख सकते हैं। Sub inspector in Delhi police की कितनी कट ऑफ, कितनी वैकेंसीज थी, फीमेल कैंडिडेट्स की कितनी वैकेंसीज थी, और फिर सी ए पी एफ में कितनी कितनी वैकेंसीज थी। तो ये थोड़ा कंपेरेबल है, मतलब इसका इससे कहीं ज़्यादा वैकेंसी इस बार है, बट फिर भी थोड़ा कंपेरेबल होगा। आप देखेंगे टीयर वन की जो कट ऑफ थी cpo 2019 की कुछ इस तरीके से चल रही थी, लेकिन जब फाइनल कट ऑफ आई तो फाइनल कट ऑफ हमारी कितनी बनी, फाइनल कट ऑफ cpo 2019 की हमारी मेल कैंडिडेट्स की बनी कितनी, sub inspector in Delhi police की अगर मैं बात करूं तो अनरिजर्व कैटेगरी की हमारी कट ऑफ थी 323 मार्क्स, ठीक है। आप देखेंगे यहाँ पे OBC, EWS, SC, ST category की कट ऑफ कितनी कितनी गई है, जैसे ओबीसी की 315 थी, एसटी की 281 थी, एससी की 307 थी, ईडब्ल्यूएस कितनी थी। इस बार जो हमारे पास 2019 से ज़्यादा वैकेंसीज हैं तो कट ऑफ इससे कम ही जाएगी वो फाइनल दिल्ली पुलिस की भी और ओवरऑल भी है। जैसे हम मिनिमम कट ऑफ की बात करूँ, मिनिमम कट ऑफ हमारी सीआरपीएफ में गई थी, आप यहाँ पे देख सकते हैं अनरिजर्व कैटेगरी की 261 गई थी फाइनल कट ऑफ, कितने में से, 400 में से। 200 नंबर का इंग्लिश हो गया, 200 नंबर का पेपर आप ऑलरेडी दे चुके हैं। तो अगर आप टी वन टीयर वन की कट ऑफ को बाउंड्री पे भी क्लियर करते हैं तो भी आपके पास चांस होता है कि आप कोई ना कोई जॉब ले जाएं टीयर टू में, अगर आप इंग्लिश सेक्शन में बहुत अच्छे से तैयारी कर देते हैं और आप फिजिकल मेडिकल वगैरह एग्जामिनेशन क्लियर कर लेते हैं। तो अपनी तैयारी बिल्कुल भी ना छोड़ें, ठीक है। अगर आपका सपना दिल्ली पुलिस है तो ऑब्वियसली आपको थोड़ा ज़्यादा स्कोर लाना पड़ेगा। कट ऑफ से आप कोशिश करें लगभग 30 से 30 नंबर मिनिमम ज़्यादा लेके जाएँ, ठीक है। कट ऑफ जैसे 100 के आसपास चल रही है तो एक सौ तीस, एक सौ, एक सौ तीस प्लस अगर आपका अनरिजर्व कैटेगरी से आ रहा है स्कोर, 130 प्लस 140 तक आ रहा है, तो आपके चांसेस रहेंगे दिल्ली पुलिस में फिर भी आने के। आप इंग्लिश में 190 तक भी अटैम्प्ट ला सकते हैं टीयर टू के अंदर, ठीक है। बाकी आप वैसे मैंने आपको आइडिया दिया कि जब मान लो आपने बाउंड्री पे क्लियर किया टीयर वन को, फिर भी सीआरपीएफ की आपने कट ऑफ देखी यहाँ पे जैसे 261 ही है, ठीक है, तो हो सकता है इस बार और कम हो गया 255 तक जाए या 250 तक रह जाए, ठीक है। आप देखेंगे मान लो टीयर वन में 100 नंबर आए, 150 से 160 नंबर ले आए टीयर टू में, तब भी आपके जॉब लगने के चांसेस रहेंगे, ठीक है। तो बिल्कुल भी अपनी हिम्मत ना हारें और अपनी तैयारी बहुत अच्छे तरीके से आगे की करते रहें, ठीक है। जो अपॉर्चुनिटी इस बार cpo में मिली है वो बहुत ही रेयर मिलेगी, इतनी ऐसी कभी नहीं हुआ। cpo 2019 में भी हमने देखा कि वैकेंसी जिससे काफ़ी ज़्यादा कम थी और कैंडिडेट जो अपीयर हुए थे एग्जाम में लगभग मोर और लेस सेम थे, ठीक है। अगर ऐसे ही मैं cpo 2019 की फीमेल कैंडिडेट्स की कट ऑफ दिखाऊँ आपको, तो ये हमारे पास कुछ इस तरीके से थी। Sub inspector in Delhi police की कट ऑफ 302 नंबर थी, ठीक है। ओबीसी दिल्ली की कट ऑफ 292 मार्क्स थी, बीएसएफ की, ये सारी कट ऑफ आप देख सकते हैं। अभी से ये कहना बहुत गलत होगा कि हाँ बिल्कुल 4-5 नंबर कम जाएगी, तो मैं इस स्टेटमेंट को हटा देता हूँ। डिपेंड अपॉन पर्सनस कितना स्कोर कर रहे हैं, फीमेल कैंडिडेट्स कितना स्कोर कर रहे हैं, बट येस ठीक है, आप, आप देखेंगे कट ऑफ हमारी इस रेंज में ऐसे थोड़ी सी कम जा सकती है, ठीक है। सारी उसकी देख सकते हो आप, ठीक है। एक तो हम देखते हैं कि मिनिमम किसकी कट ऑफ जा रही है और एक दिल्ली पुलिस, क्योंकि बाकी सारा का जैसे बीएसएफ में वैकेंसी ज़्यादा बढ़ गई मान लो, या फिर किसी और पोस्ट में वैकेंसी ज़्यादा हो गई तो उसकी कट ऑफ फिर कम हो जाती है। तो इन सब चीज़ों पे बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं जिस पर डिपेंड करते हैं, तो मिनिमम देखना चाहिए हमें और दिल्ली पुलिस, ठीक है। और ऐसे भी बहुत सारे लोग होते हैं SSC CPO में बहुत अच्छा भी स्कोर कर रहे हैं, फाइनल फिजिकल निकाल लेंगे, मेडिकल निकाल लेंगे, पता चलेगा उन्हें जॉब लेनी होगी किससे, cgl से। cgl में उनका इतने में सिलेक्शन हो गया, ठीक है, cgl में एक्साइज इंस्पेक्टर मिल गया या इनकम टैक्स इंस्पेक्टर मिल गया, तो maybe they may not prefer कि SSC cpo के थ्रू जॉब लें, ठीक है। तो बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे होते हैं cpo में बहुत अच्छे कैंडिडेट जो बहुत अच्छे नंबर लेके आते हैं वो लास्ट में रह जाते हैं, मतलब लास्ट में जाते नहीं प्रोसेस में, ठीक है। तो बिल्कुल भी मोटिवेशन डाउन ना करें अपनी, और रिजल्ट अच्छा ही आएगा। जिन लोगों ने सर्वे में पार्टिसिपेट किया, मुझे पता है एट्टी परसेंट से ज़्यादा लोग टीयर वन को क्वालिफाई करने वाले हैं। तो इस video को देखने के बाद सभी लोग खुशी फील कर रहे होंगे। ये cpo 2020 का फाइनल रिजल्ट है, फीमेल कैंडिडेट्स का क्या क्या कट ऑफ गई थी, आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए आप देखना चाहें तो देख सकते हैं। cpo 2020 की टीयर वन की यहाँ पे वैकेंसीज दिखा रखी है, ये सारा का सारा कुछ डेटा है और कुछ नहीं। चलो अब मैं आगे बढ़ता हूँ। यहाँ पे अगर मैं पीडीएफ्स की बात करूँ, यहाँ पे जैसे मैं मॉक फॉर्म पीडीएफ्स की बात कर रहा था, और उससे पहले अगर आपको कोर्सेज देखने हैं तो RBE application में बहुत सारे कोर्सेज अवेलेबल हैं, वो आप देख सकते हैं, ठीक है। जो जिस भी सेक्शन में आपको क्वेरी आती है उस सेक्शन का कोर्स आपको मिल जाएगा, मिनिमम प्राइस में आप अपनी पूरी तैयारी कर सकते हैं। चैप्टर वाइज पीडीएफ्स आपको जो पीडीएफ कोर्स है उसमें मिलता है, बाकी कंप्लीट कोर्स के साथ भी वो फ्री रहता है, और बाकी मैथ्स कोर्स के साथ भी पीडीएफ वाला कोर्स फ्री रहता है, ठीक है। तो उसमें cpo 2022 की चैप्टर वाइज पीडीएफ इंग्लिश और जीके रीजनिंग की डाल दी है, मैथ्स और जीके की पीडीएफ विद इन अ वीक डल जाएगी। Delhi police head constable ministerial का एग्जाम हुआ था, उसकी सारी पीडीएफ अपलोड कर दी गई हैं। उससे पहले जो भी एग्जाम्स हुए थे इस साल के या उससे पिछले साल के, वो सारी पीडीएफ वहाँ पे अवेलेबल है, ठीक है। कुछ और ज़्यादा पुरानी भी पीडीएफ अवेलेबल होंगी तो you can use that those PDF, उसमें क्वेश्चंस होंगे उनके आंसर की होती है, ठीक है, डिटेल सोल्यूशन नहीं होते हैं। और बाकी मॉक फॉर्म पीडीएफ को कैसे एक्सेस करना है, जैसे कि अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे, मैंने आपको पहले भी बताया था, हमने कुछ मॉक फॉर्म पीडीएफ्स क्रिएट करी थी। सपोज करो जैसे यहाँ पे हमारे पास ये तो चैप्टर वाइज पीडीएफ है, चैप्टर वाइज पीडीएफ ये cpo की है। जैसे आपने खोला, इस बार इंडेफिनेट आर्टिकल के कुछ अलग क्वेश्चंस पूछे थे, ठीक है, मैंने टेलीग्राम पे भी डाला था इंडेफिनेट आर्टिकल वाला, तो देख लेना क्या क्या चीज़ें पूछी गई हैं। बाकी एरर डिटेक्शन के क्वेश्चंस एक साथ सारे मिल जाएंगे, एरर करेक्शन के, तो ये चैप्टर वाइज पीडीएफ में रहता है। उसके बाद रीजनिंग के मॉक फॉर्म पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो ये टेलीग्राम चैनल पे फ्रीली अवेलेबल है मॉक फॉर्म पीडीएफ, तो टेलीग्राम कह रहा हूँ सॉरी, एप्लीकेशन पे, तो एप्लीकेशन से डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे अगर मुझे किसी भी पर्टिकुलर शिफ्ट पे जाना है, इंग्लिश के सब्जेक्ट वाइज पीडीएफ निकाले, दस नवंबर की शिफ्ट थ्री, इस पर क्लिक करा, दस नवंबर की शिफ्ट थ्री खुल गई, इसके सारे के सारे क्वेश्चंस होंगे, ठीक है। उसके बाद लास्ट में इसका आपको यहाँ पे आंसर की मिल जाएगी, जिससे आप वेरीफाई कर सकते हैं आपका कैसा रहा, ठीक है। तो cgl के लिए आ जाए, आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। इसके लिए आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले RBE application download करनी है, उसमें यहाँ पे पेड क्लासेस आएगा, उस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे पेड क्लासेस में खुल के दो चीज़ें दिखेंगी आपको, माई कोर्स या ऑल कोर्सेज। तो यहाँ पे आप ऑल कोर्सेज पे जाके, ठीक है, पीडीएफ वाला जो कोर्स होता है उसमें व्यू पीडीएफ पे क्लिक करेंगे, व्यू डेमो पे क्लिक करेंगे, उसके बाद पीडीएफ, उसके बाद SSC CPO 2022, और यहाँ पे आपको सारी सारी पीडीएफ अवेलेबल हो जाएगी, जो कि आप एप्लीकेशन में या अपनी फ़ोन मेमोरी में डाउनलोड कर सकते हैं। इस video में सिर्फ इतना ही, आपसे यहीं विदा लेता हूँ। Bye bye, take care, have a nice day and जय हिंद।